तो फ्रेंड आप देख रहे हैं मैंने अपने laptop के अंदर फेसबुक, टेलीग्राम और गूगल इस तरीके से एप्लीकेशन को यहाँ पर डाउनलोड किया हुआ है। इससे पीछे मैंने दो वीडियो बनाए थे जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि कैसे आप अपने laptop और कंप्यूटर के अंदर इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप को डाउनलोड करके उसको यूज़ कर सकते हो। अगर अभी तक आपने वो वाले वीडियो नहीं देखे तो दोनों ही वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए, तो आप उन वीडियो को देख सकते हैं। तो फ्रेंड laptop और कंप्यूटर के अंदर ऐप्स को डाउनलोड करने के दो तरीके हैं। वही जैसे आप अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड करते हैं। एक तरीका होता है जैसे आप अपने मोबाइल के अंदर डाउनलोड करते हैं प्ले स्टोर से, और प्ले स्टोर पे कोई ऐप आपको नहीं मिलता है तो हम उसको गूगल से डाउनलोड कर लेते हैं। तो सेम इसी तरीके से आपके laptop और कंप्यूटर के अंदर होता है। आपको सिंपली सबसे पहले करना क्या है, स्टार्ट बटन पर क्लिक करना और माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को ओपन कर लेना है। जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको होम पेज पर जो है काफ़ी सारे एप्लीकेशन मिल जाएंगे। आपको यहाँ पर ऐप्स के ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ढेरों एप्लीकेशन यहाँ पर आ जाएंगे। आप देख रहे हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम है, टेलीग्राम, नेटफ्लिक्स, इस तरीके से आपके सामने काफ़ी सारी एप्लीकेशन आ जाएंगी। तो उसके बाद हम यहाँ पर जो ये सी ऑल लिखा हुआ है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर और काफ़ी सारी एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगी। आप देख रहे हैं ये रही, काफ़ी सारी एप्लीकेशन है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं यूट्यूब भी है। थोड़ा नीचे आएंगे, ये लाइटरूम, फेसबुक, इस तरीके से आपको सभी ब्राउज़र, शेयरिट आप देख रहे हैं। जो मोबाइल आप अपने मोबाइल के अंदर यूज़ करते हैं प्ले स्टोर से डाउनलोड करके, ये भी वैसे ही आपके कंप्यूटर और laptop के अंदर काम करेगी। तो नीचे आप देख रहे हैं यहाँ पर पिक कार्ट हो गया, और नीचे आते हैं यहाँ पर फ्लिपकार्ट हो गया, और नीचे आते हैं Twitter हो गया। काफ़ी सारी जो आप अपने मोबाइल के अंदर यूज़ करते हैं सभी एप्लीकेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर टेलीग्राम भी आ गया है, फाइल फाइल मैनेजर आप ये देख रहे हैं, मैसेंजर, और भी नीचे आते हैं तो यहाँ पर और एप्लीकेशन मिल जाएगी। और फ्रेंड आप देख रहे हैं यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डर, स्नैपट्यूब, सभी एप्लीकेशन जो आप अपने मोबाइल के अंदर चलाते हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। सभी तो नहीं मिलेंगी, कुछ एप्लीकेशन है जो आप अपने मोबाइल के अंदर जिनको यूज़ करते हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अगर आपको कोई एप्लीकेशन यहाँ पर नहीं मिलते, ये एक तरीके से प्ले स्टोर है, जैसे आपके मोबाइल के अंदर होता है प्ले स्टोर, वैसे ये एक प्ले स्टोर है। अगर आपको कोई ऐप यहाँ पर नहीं मिलती है, जैसे आपको प्ले स्टोर पर कोई ऐप नहीं मिलती है तो आप क्या करते हैं, गूगल से डाउनलोड करते हैं। तो सेम वही प्रोसेस हमें यहाँ पर करना है। अगर आपको कोई एप्लीकेशन यहाँ पर नहीं मिलती है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, गूगल को ओपन करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर गूगल क्रोम को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर अगर आपको कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है तो मैं आपको बता देता हूँ क्या करना है। सर्च बार पे क्लिक करना है और टाइप करना है फाइल हॉर्स, और इसको सर्च कर लेना है। आप अच्छे से देख लीजिए, फाइल हॉर्स लिख के आपको सर्च कर लेना है। तो फर्स्ट जो वेबसाइट आप देख रहे हैं W W W dot file horse dot com, इसको ओपन कर लेना है। जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारी जो है सॉफ्टवेयर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर।
तो आप देख रहे हैं यहाँ पर अगर आपको कोई कोडिंग वगैरह से रिलेटेड कोई download करना, आप देख रहे हैं जूम मीटिंग, इस तरीके से फोटोशॉप वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पर मिलेगा। सभी एप्लीकेशन, ब्राउजर, गेम्स सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। कुछ एप्लीकेशंस होती है आपको यहाँ पर ना देखने को मिले तो आप ऊपर सर्च कर सकते हैं। जैसे कि मुझे यहाँ पर कहीं पर भी व्हाट्सअप नहीं दिखा तो मैं यहाँ पर जो है इसको सर्च कर लेता हूँ। व्हाट्सअप हम यहाँ पर टाइप करके इसको सर्च करेंगे तो जैसे हम इसको सर्च करेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये व्हाट्सअप भी यहाँ पर आ चुका है, थर्टी टू बिट में भी और सिक्सटी फोर बिट में भी। और download करना भी काफ़ी ईजी है, आपको सिंपली download बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे मुझे ये व्हाट्सअप download करना है तो मैं यहाँ पर download पर क्लिक करूँगा। उसके बाद कोई भी अगर ऐड आती है तो इसको क्लोज कर देना है। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पर इसका साइज लिखा हुआ है one fifty four M B का इसका साइज है। आपको सिंपली फ्री download पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक बटन मिलेगा स्टार्ट download का, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और आपको जो है एक से दो सेकंड का वेट करना है। और आप नीचे देख रहे हैं यहाँ पर डाउनलोडिंग लगना स्टार्ट हो चुका है। तो अभी के लिए इसको मैं यहाँ से कैंसिल कर रहा हूँ। मैं जस्ट अभी आपको बता रहा हूँ कि कैसे जो है ऐप को इंस्टॉल किया जाता है। तो फ्रेंड आप देख रहे हैं कुछ एप्लीकेशन तो आपको जो माइक्रोसॉफ्ट स्टोर के अंदर जो है इजीली मिल जाती है, तो आप उनको भी यूज़ कर सकते हो। और माइक्रोसॉफ्ट स्टोर के अंदर भी एप्लीकेशन को download करना काफ़ी ईजी है। मैं यहाँ पर भी आपको download करके बता देता हूँ। जैसे कि हमें इंस्टाग्राम download करना है तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली एक ऑप्शन मिलेगा गेट का, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर इंस्टॉल लिखा हुआ है, कई बार यहाँ पर गेट लिखा हुआ भी होता है, तो आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये जो है आप देख रहे हैं ये जो है डाउनलोडिंग लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो हम थोड़ा वेट करते हैं और मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देख रहे हैं डाउनलोडिंग लगना स्टार्ट हो चुका है। उसके बाद हम नीचे जो है लेफ्ट साइड में लाइब्रेरी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देख रहे हैं डाउनलोडिंग जो है लगना स्टार्ट हो चुका है। तो हम थोड़ा वेट करते हैं। तो आप देख रहे हैं सिर्फ three point five nine M B का ये इसका साइज है और ये यहाँ पर जो है डाउनलोडिंग लगना स्टार्ट हो चुका है। तो इसको भी मैं यहाँ से जो है कैंसिल कर रहा हूँ क्योंकि मुझे इसे download नहीं करना है, मैं बस आपको बता रहा हूँ। तो फ्रेंड वैसे तो सभी एप्लीकेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगी, अगर आपको नहीं मिले तो आप गूगल से भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं एंड्रॉयड एप्लीकेशन की। काफ़ी सारे जो है व्यूवर्स के ये भी सवाल रहते हैं कि हम अपने laptop और कंप्यूटर के अंदर एंड्रॉयड एप्लीकेशन को कैसे चला सकते हैं। आप चला सकते हो, उसके लिए आपका थोड़ा सिस्टम हैवी होना चाहिए तब आप चला सकते हो। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा मैं आपको बता देता हूँ। मेरा सिस्टम इतना हैवी नहीं है और इसके अंदर ना ही एंड्रॉयड एप्लीकेशन चल सकते हैं, लेकिन चल सकते हैं, आपका सिस्टम हैवी होना चाहिए। तो आपको करना क्या होगा, सबसे पहले गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है और यहाँ पर जो मैंने आपको बताया था फाइल हॉर्स, उसी को जो है सर्च कर लेना है और ओपन कर लेना है साइट को। तो मैं ओपन कर लेता हूँ।
तो अभी आपको करना क्या है फ्रेंड, यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको अपने laptop और कंप्यूटर के अंदर एंड्रॉयड एप्लीकेशन चलानी है, अगर आप गेमिंग वगैरह करते हो, पबजी, फ्री फायर वगैरह कोई भी आपको गेमिंग करनी है जो एंड्रॉयड गेम है तो वो आपको अपने कंप्यूटर में चलानी है, या फिर कोई भी एंड्रॉयड एप्लीकेशन आपको अपने कंप्यूटर या फिर laptop के अंदर चलानी है, तो उसके लिए आपको एक एंड्रॉयड एमुलेटर को अपने कंप्यूटर के अंदर या फिर laptop में इंस्टॉल करना होता है। जैसे कि यहाँ पर दो एमुलेटर मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देख रहे हैं ब्लू स्टैक, यहाँ पर आप ये देख रहे हैं ब्लू स्टैक काफ़ी पॉपुलर है ये एमुलेटर, और दूसरा ये आप देख रहे हैं एल डी प्लेयर, ये मैंने कभी यूज़ नहीं किया, यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो मैंने आपको बता दिया। बाकी ब्लू स्टैक के अलावा एक एम एस I player है, वो भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। आप यूट्यूब पर ट्यूटोरियल देख सकते हैं, आपको काफ़ी सारे मिल जाएंगे। काफ़ी पॉपुलर है एमुलेटर, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। एक्चुअली में ये होता क्या है, ये एक प्ले स्टोर की तरह होता है। जब आप इसे अपने कंप्यूटर और laptop के अंदर इंस्टॉल कर लेंगे तो इसके अंदर आप अपना प्ले स्टोर चला पाएंगे और अपने जीमेल आईडी से उसे लॉगिन करके आप वहां पर एंड्रॉयड एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इस एमुलेटर के अंदर आप यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको एंड्रॉयड एप्लीकेशन चलानी है और आपका सिस्टम हैवी है, गेमिंग पीसी है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपको कोई कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन डाउनलोड करना है तो आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर मिल जाता है। अगर वहाँ पर कोई सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर फाइल होस्ट से डाउनलोड कर सकते हैं और ये काफ़ी सेफ है, वायरस वगैरह कोई चक्कर नहीं है, आप बिल्कुल ईजिली यहाँ से डाउनलोड करके इनको यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड I hope कि आज का वीडियो आपको काफ़ी अच्छा और यूज़फुल लगा होगा। वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके जरूर बता देना। मिलते हैं फ्रेंड ऐसी एक और नेक्स्ट वीडियो में।